तो एक और कोशन हमारे पास है, कोशन में आगया कि यदि ABC GP में हूँ, यदि ABC गुनत्य शिर्णी में हैं तब लोग 10 on base A, लोग 10 on base B, लोग 10 on base C किस शिर्णी में हूँ हैं? ठीक है यह आप से पूछा गया है, तो चलिए सुलूशन निकालते हैं इसका, सुलूशन क्या कहता है, देखो, यदि ABC गुनत्य शिर्णी में हैं, तो एक relation हमें मिलता है, कि हम ऐसे लिख सकते हैं, A, B, C, R, N, G, P, मतलब ऐसा लिखना है, मतलब इसलिए लिखना हो, ताकि थोड़ा explain हो जाए, आपको पता चल जाए चीज होगा, यह ना, बाकी जतना ज्यादा हो जागे, डारेक्ट करेंगे इसको तो उतना अच्छा है, तो relation हमें मिलता है, B squared is equal to KC, ठीक, अब इस relation से हम आगे चलेंगे, लेकर गए, इसका आप क्या करेंगे, लोग ले लेंगे, दोनों और, दोनों और, लोग लेने पर, ठीक है, यहां से क्या हो जाएगा, लोग B squared is equal to log A, C, ठीक है, अब जो हमने यह लोग लिया है, वो on base 10 लिया है, ठीक है, 10 इसका क्या है, बेस है, अब आगे आजाते है, अब 10, simple सी बात है, जब इसमें यहां पर 10, अब यहां पर A, B, C तो अलग चीज़े है, बाकि 10 इसमें common है, तो यह common सी बात है, कि हम जो base लेकर के चलेंगे, वो 10 लेकर के चलेंगे, ठीक है, अब यहां से क्या हो जाएगा, यहां से क्या जाएगा, log 10, B is equal to, यहां से क्या जाएगा, log on base 10 A, plus log C, sorry, 10 on, यहां करा होगे, C, ठीक है, यहां यहां रखी 10 base पर, log C, यह हमारी log के property होती है, अगर 2 number जो है, multiplication में है, तो हम उसको खोल के जब लिखेंगे, expand करेंगे, तो plus में रखेंगे, अब ये देखने से ऐसा लग रहा है कि जो log 10, sorry log B on base 10, log A on base 10 और log C on base 10 जो है, वो किसमे है, आर in AP में है, किसमे है, AP में है, अब अगर इसका क्या कर दें आप, रसी पोगल कर दें, यानि कि इसका व्यूत करम ले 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 अगर आप, तो log 10, log B on base 10 का वित्करम क्या हो जाएगा, जो हो जाएगा, 1 upon log 10 आगे आजाएगा, और base में B चला जाएगा, ठिक, इसे तरह से, इसको भी हम ले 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 लेंगे, log 1 upon log, base में चला जाएगा 10, 10, sorry A, और 10 आगा जाएगा, आपका आगे, इसे तरह से इसमें भी इसको जो है, लिखते से में बड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, गल्ती होने के चांसे बहुत जादा है, तो जब इसको इस तरह से आप देखेंगे, तो अगर ये, लॉग B on base 10, log A on base 10, log C on base 10, R in AP हैं, तो इनके रेसीपोकल होंगे, वो किसमें होंगे, और also in GP, किसमें होंगे, GP में होंगे, ठीक, तो हम ये कह सकते हैं कि यदि ABC GP में हैं, तब log 10 on base A, log 10 on base B, log 10 on base C, किसमें होंगे, GP से रणिंग में होंगे, ये question 2021 में आया हुआ है, ठीक है,